तो हाँ बाई करें शुरू तो आज की स्वीटी बिंदर हमारे पास है Samsung F62 और आपके भाई ने इसका complete test कर लिया है बट उससे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले launch event देख लिया पर price आने वाला है तो finally इसका price आ चुका है और इसका price 24,000 रुपीज और अगर आपके पास ICIC का card है debit or credit तो आपको 2500 रुपीज का discount मिल जाएगा तो इसका price और कम हो जाता है को एक improvement लगी है सबसे पहली कि इसका जो SIM slot है काफी बार क्या होता था SIM tray जो है Samsung की वो काफी cheap quality की होती थी तो इस बार इन्हों ने इस पर काफी ध्यान दिया है और इसकी quality काफी improve कर दिया है प्लस इसके अंदर आप memory भी expand कर सकते हो आपको दो SIM और एक memory card का option देखने के लिए मिल जाता है और एक चीज मैं आपको बता दूँ इसके अंदर UFS 3.0 है जिसकी reading और writing speed काफी fast है तो इस price range के अंदर Samsung ने वो सारी चीज दी है जो आपको चाहिए बागी यहाँ पर मैं आपको एक चीज बताना चाहूँगा कि Samsung की F-series के अंदर NOX नहीं होती थी तो इस बार इन्होंने NOX दी है और NOX कोई software based चीज नहीं है इसके लिए dedicated hardware लगाया जाता है और यहाँ पर hardware प्लस software के साथ यह काम करता है तो इहाँ पर hardware दिया गया है यह का fingerprint आप लगाओगे तो उहाँ पर लिखा भी आता है कि secure by NOX और इसके अंदर आपको edge panel भी देखने के लिए मिलता है NFC दी गया और Samsung पे भी काम करता है इसके अंदर और यह भी secure है NOX के द्वारा तो यहाँ पर Samsung ने NOX के सारे feature इसके अंदर डाल दिया है और A-series के भी गया तो इस मामले में Samsung को जो हम बताते थी कि यह कम यहाँ है तो इन्होंने यह चीज़ इंप्रूब कर दिये और सबसे ची बात यह कि इसके अंदर आपको haptics भी देखने के लिए Samsung M51 जैसे अब मूव करें हाँ पर next चीज की तरफ जो है processor की 20 के अंदर 14 साल या 2 साल पुर देखा और score इसका दूसरे GPU से काफी उपर आया था जो इस price range के अंदर मैंने phone test की हुए है और मैंने एक चीज़ और चेक करी थी कि इस price range के अंदर मैंने जितने भी phone test की हुए है उनके अंदर average fps 9.30 देखने के लिए मिलते थे लेकिन यहाँ पर काफी तगड़े देखने के के लिए मिलते हैं और CDC बात है यहाँ पर flagship processor देखने के लिए मिलता है तो यहाँ पर GPU आपको देखने के लिए मिल रहा है प्लस इसके अंदर आप अगर asphalt जैसे game खेलते हैं तो asphalt में जब crash होती है car तो यहाँ पर frame drop बगगरा देखने के लिए मिली जाते है इस price range के अंदर ब हाई हर कोई game नहीं खेलता तो day to day life में भी इसकी performance काफी कमाल की है और यहाँ पर मैं N22 से इसे थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं तो आपके भाई ने पहली बार N22 run करा लिया था दुबारा आपके सामने करा रहा हूं यहाँ पर तो जैसी मैंने click करा तो processing काफी fast ही सब और एक चीज है कि यह भाई इस gun ने measure कर लिया था लेकिन in hand में आपको यह भी feel नहीं होगा तो यह phone भाई heat नहीं होता तो काफी सारे लोग यह चीज पूछ रहेते तो मैंने it out I think clear कर दियोगा बागी यहाँ पर जो score आया वो 4 lakh प्लस था और इस price range के अंदर कोई भी इतने score नहीं दे रहा हाला कि मैं score वगयरा पर इतना focus नहीं करता नहीं मैं मानता हूं score को बट सील यहाँ पर जो performance मिल रिया वो काफी कमाल की है अब मैं एक चीज बताना चाहूँगा काफी सारे लोग पूछ रहेते थ्रोडिंग तो नहीं है तो यहाँ पर भाई देखो CPU throttle के अं इसके नदर यह best performance आपको दे रहा है तो इस मामले में इसको मैं big thumbs up देना चाहूँगा और काफी सारे लोग करे थे कि best deal अभी भी M51 है तो M51 अगर इससे सस्ता मिल रहा है तो आप उसको ले सकते हैं बट अगर आप इसके बरावर पैसा उठा सकते हैं तो इसकी तरफ जाना M51 वाल ही है अभी दूसरी कंपनिया कम दे रही है तो यहाँ पर Samsung को इस चीज को improve करना पड़ेगा बागी चिन आपको काफी कम देखने के लिए मिलती है इसकी quality की बात करूँ amazing है और इसके अंदर वो वाली problem भी नहीं है Samsung M51 वाली adaptive brightness की तो यह सई चीज लगी और इसकी जो लोगों के लिए deal breaker हो सकता है तो मैं चीज कह दूँ कि IPS 120 Hz से better मैं Samsung का 60 Hz पैनल लेना पसंद करूँगा तो आपकी क्या opinion ने वो comment section में बताना और वीडियो चले गए तो like जरू कर देना और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को subscribe जरू कर देना मेरे दोस्त तो यह हो गई काफी अच्छी है इवन मेरा फ्रेंड गया था मेरे साथ photo click करने उसको बहुत ही पसंदाया इसका camera ओल ओवर एक balance image लेता है details अच्छी है यहां पर edge detection काफी कमाल का dynamic range बहुत ही अच्छी है अभी मैंने जितने भी phone use करें इस price range के अंदर उसमें से सबसे अच्छा camera मेरे को इ right side से blur रहती है तो samsung को इसकी अपडेट देनी पड़ेगी और यह सिर्फ night के अंदर ही देखने के लिए मिली मुझे problem बागी daylight conditions के अंदर काफी कमाल का है और यह phone का अब बात करें इसकी वीडियो की तो आप यहां पर वीडियो देख सकते हैं तो अभी जो आप यहां पर वीडियो देख रहे हैं यह रिकोर्ड और यह Samsung F62 के front camera से और इसमें आपको काफी अच्छी stabilization देखने के लिए मिल जाती है बाकी यह front से record कर सकता है 4K 30fps में यहां पर 60fps का कोई option नहीं दिया गया और light की बात करूँ बात करूँ बात करूँ की सब चीज अभी ठीक लग रही है और इसके बारे मैं और बात करूँगा अपने review के अंदर तो यह बात होगी camera की अब बात distribution और होता तो मज़ा आ जाता क्योंकि यहां पर काफी fingerprint लग रहे हैं इसकी glossy back होने के विए से but still यहां पर मैं कहूं कि M51 से इसकी back कितनी change है तो यहां पर आपको यह pattern देखने के लिए मिलता है दूसरी चीज में scratch हलकी सी कम लगनी M51 के comparison में लेकिन फिर भी अभी इसकी back को थोड़ी सी और improvement की ज़रुएता है लेकिन अगर आप cover अगर लगाते तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी अब मैं एक चीज बता दूँ कि यहां पर जो इसकी thickness है वो ठीक मिलती है दूसरे यहां पर weight जाता है बट इसका weight distribution काफी कमाल का है जैसे मैं Samsung को हर बार बोलता भी हूं दूसरी चीज यहां पर जो इसका side fingerprint sensor है इसकी speed काफी साही देखने के लिए मिलते है और इस बार यह secure by nox भी है अब मैं आपके एक चीज बता दूँ कि इस phone की जो in hand feel है all over Samsung m51 जैसी है और इसके अंदर जैसे कि आपको पता भी है 7000 mh का battery दिया गया वे 25 watt fast charging तो इ दूसरी चीज यहां पर जो आपको speakers दे गए हैं यहां पर कोई आपको stereo speakers से नहीं दे गए हैं और आपको mono speakers दे गए हैं और मैं आपको इसकी sound सुना देता हूं तो इसकी sound के बारे मैं यह कहूंगा M51 जैसी है आपको जादा loud भी देखने के लिए नहीं मिलती नहीं जादा कमजोर है तो यहां पर ठीक है बड़ थोड़ी और इंप्रूव हो जाती तो मज़ा आ जाता अब एक चीज कहूंगा इसके अंदर 3.5 mm jack का गड़्डा दिया गया है और यह Dolby Atmos भी support करता है तो यहां पर मैंने sound सुनी 3.5 mm jack 7 यह काफी सही है तो all over मैं अब आपको बताऊं कि इस phone के अंदर आपको अच्छी security देखने के लिए मिलती है और नेक्स चीज यह phone 5G नहीं है और मेरे साब से 5G का क्या करना मलब जब तक आपको चीज अच्छी ना मिले और वैसे भी 5G आनी रहा वहां पर आपको सारी चीज मिल रही है तो आप मुझे comment section में बताना क्या आपके लिए 5G होना important है या एक all over perfect device क्योंकि अभी 5G आने में झाल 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 झाल